Hello friends, आज के इस वीडियो में में आपको ये बताने जारूं कि कैसे आप अपने CMF phone, Android mobile phone में, आप अपने mobile phone में notification sound को अपना set कैसे कर सकते हैं आज के इस वीडियो में में आपको detail में जानकारी देने वालों, तो चलिए वीडियो को हमें start कर लेतें देखी दूस्तों, notification sound को set करने के लिए आपको जो आपने mobile phone का setting page ओपन करना है setting के इस page में आपको जो आपने नीचे आना है, यहापर ये option मिल जागा, आपको ये sound and vibration का इसे tap कर लेना है आप देखी इस page में आप नीचे आएंगे, तो यहापर आपको एक option मिलता है, ये वाला, ये notification sound का, इसे tap करना है आप देखी इस page में आपको नीचे की साइड यहापर ये, काफी सारे notification sound आपको मिल जाते है, इन में से आपको कोई भी एक select कर लेना है, ठीक है तो यहापर देखी, मैं एक बार यहापर ये इस तरीक से select कर लेता हूँ, ये वाला, ठीक है, तो ये select करने कवाद आपको ध्यान रखना है, इसमें सबसे उपर जो save का बटन है, save पे आपको जरूर select करना है, ठीक है तो इससे आपका जो notification sound होगा हो, सेट हो जाएगा और उसका नाम भी आपर आजाएगा, जब कभी आपके mobile phone पे कोई भी notification आएगा, तो आपका select किया हूँ, sound आपका create होगा phone से, ठीक है तो इस तरह की से आप जो अपने mobile phone और notification sound को set कर सकते हैं, ठीक है